तो दोस्तों यह हमारे पास है गोद्रेज का फ्रीज और इसका जो है प्रॉब्लम है कि दरवाजा सही से बैठ नहीं रहा है चिपक नहीं रहा है जब हमने इसका निरक्षड किया तब देखा इसका गैस किट जो है बहुत जादा टाइट हो गया है और साथ में बहुत जगे स से फट चुका है कट चुका है इसकी वज़े से हम इस डोर को डोर गैस किट को चेंज करेंगे तील मियट के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से गैस किट को आप आराम से चेंज कर सकते हैं सबसे पहले हम इस गैस किट को आराम से निकाल लेंगे बहुत ज यह गैस्किट जो है हमारा नहीं बैढ़ता है तो यहां पर यह घैस्किट निकल चुका है लेकिन देख सकते हैं इसकी गंदगी कर जो इसके गंदगी के बारे में बात करें। बहुत ही ज़्यादा यह गंदा फ्रीज़ लगता है कि इन्हों ने सफाई की नहीं है। वह लगता है इनकी वाट सफाई करते हैं अगर जो हम इसमें सफाई नहीं करेंगे तो इसके अंदर फंगस पैदा होंगे कीड़े वगएरा होंगे तो उससे नुकसान होगा यह हमारे पास गोद्रेज का गैस किट है और यहां पर हम इसकी साइज भी माप लेंगे साइज हमारा परफेक्ट है साइज जिस तरीके से हमने पूराना गैस किट को निकाला था उसी तरीके से हम नए गैस किट को लगा देंगे यह गैस किट लोक वाला आता है आपको कुछ नहीं करना है जिस तरीके से आप निकलते हो उसी तरीके से आपको आराम से बैठाते हुए चले जाना है यहाँ पे बहुत बड़ा rocket science नहीं है कि gas kit आप बैठा सकते हो या नहीं बैठा सकते हो यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से बैठाने के बाद हाँ इसमें एक चीज और द्यान रखना है कि जो इसका चारो कोना होता है वहाँ पर कुछ आपको चीजे द्यान रखनी है मैं आपको बता देंगा भी थोड़ी देर में क्योंकि वहाँ पर क्या होता है कि जब आप सा बैठाने के लिए क्या करना होगा यहांपे क्या करना होगा तो उस तरीके से करना होगा अभी मैं दिखा देता हूं मेरे पास hair dryer है मैं इसको लगा के और अच्छी तरीके से चिपका के छोड़ दूँगा यहाँ पर हमारे पास hair dryer है इसको हम यूज करेंगे तो यहाँ पर यूज करने के बाद जो है हम इसको tapping कर दिये हैं क्योंकि अब हम उनको freeze को चालू रख देना है और tap से इस तरीके से बंद करके 2-4 घंटे आप छोड़ देंगे तो आपके freeze का gasket जो इतने अच्छी से चिपक जाएगा कि आप समझ ही नहीं पाओगे कि यह gasket हमने भी लगा दिया ऐसे वीडियो देखने के लिए लाइक करें